Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. मैंने नर्सरी से कुछ प्लांट्स परचेज़ किए हैं। ज़्यादा नहीं हैं, थोड़े ही हैं। तो वही प्लांट्स जो मैंने ख़रीदे हैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने हैं, क्योंकि ठंड में काफ़ी पौधे मेरे ख़राब हो गए थे इस बार, तो पॉट्स खाली थे तो चाहिए थे। तो सबसे पहले ये दो प्लांट्स मैंने सिल्वर डस्ट के परचेज़ किए हैं। मुझे पता नहीं था कि ये सीजनल होता है, तो मुझे लगा ये परमानेंट प्लांट है, तो मैंने ये दो ख़रीद लिए। अगर मतलब कि वैसे इसे बचाया जा सकता है पूरे साल, लेकिन वैसे ये सीजनल ही होते हैं, मुश्किल से बचते हैं। तो जब मैंने ख़रीद लिए, घर लाया, फिर बाद में मुझे पता लगा किसी से, लेकिन ठीक रेट पे मिल गए, तो फिर मैंने ये दो ले लिए। पहले वो पंद्रह रुपये का एक बता रहे थे, तो मैंने दो लिए, तो फिर दस दस के मैंने कहा उनको लगाने को, तो उन्होंने दस दस रुपये के मुझे लगा दिए। तो यानी कि बीस रुपये के मुझे ये दो प्लांट्स मिल गए। वैसे भी हम सीजनल लेते हैं, तो मैंने कहा ठीक है, जितनी देर चलेंगे। और दूसरा जो प्लांट है ये बैम्बू का प्लांट है। काफ़ी प्लांट्स थे, लेकिन कोई छोटे थे, किसी के लीव्स कटे फटे थे और कोई छोटे थे ज़्यादा। ये ठीक था, दो ब्रांचेस इसमें लगी हुई हैं और सही रेट पे भी मिल मिल गया ये। ये मुझे मिला है पचास रुपये में, तो ठीक है। वैसे ही इसकी जो लीव्स हैं देखने में ड्रेसिना जैसी लगती हैं, लेकिन वैसे ये वो भी बता रहे थे नर्सरी वाले भैया कि ये बैम्बू का ही प्लांट है। और थोड़ी बहुत इसकी स्टेम देख के भी नीचे से लग रहा है कि बैम्बू जैसे होता है वैसे ही है। आ, मुझे ना कुछ ऐसे प्लांट्स ही पसंद है गर्मियों में जो थोड़े कलरफुल हों, क्योंकि मैं गर्मियों में ज़्यादा फूल वाले पौधे नहीं लगाता हूँ ना। आ, तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए थे मेरे पास प्लांट्स, बचे ही नहीं कोई कलरफुल प्लांट। तो इसलिए मैंने थोड़े रंग बिरंगे पौधे जो हैं लेने की कोशिश की है। जैसे ये है, इसमें भी नियॉन कलर है, वेरीगेटेड सा है। और दूसरा अगेन ये भी मैंने लिया है। शफलेरा तो मेरे पास काफ़ी है, प्लेन वाला, ग्रीन वाला, लेकिन अगेन मुझे थोड़े कलरफुल प्लांट्स चाहिए थे, तो फिर ये मैंने वेरीगेटेड शफलेरा ले लिया है। इसमें भी वहाँ पे ना दो वैरायटीज़ थी, एक के जो पत्ते हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े थे, लेकिन मुझे थोड़े डॉफ छोटे प्लांट्स पसंद है, छोटे पॉट्स में, ट्रेस में लगाने के लिए, तो इसलिए फिर मैंने ये छोटी पत्ती वाला शफलेरा ले लिया। तो ये भी ठीक रेट पे मिल गया, साठ रुपये में मुझे ये मिला है।
और प्लांट भी काफ़ी हेल्दी है, छांट के मैंने लिया है। अभी नए नए छोटे छोटे पत्ते भी आ रहे हैं तो ठीक लगा और बुशी भी है। तो ये भी मैंने एक प्लांट जो है ले लिया ट्रे में लगाने के लिए। ट्रेस मेरी खाली हो गई हैं तो उनमें लगाना है। और ये succulent है, इसे जो है ट्रेलिंग जेड या हैंगिंग क्रेसुला कहते हैं। क्रेसुला है ये भी, लेकिन ये हैंग करता है। और मैं काफ़ी टाइम से इसे लेने की सोच रहा था, ये हार्डी भी है। तो कितनी नर्सरी, बड़ी बड़ी नर्सरी देखी, वहाँ पे नहीं मिला। एक छोटी सी नर्सरी में वैसे ये मुझे मिल गया। और इसमें देखिए चार ब्रांचेस हैं और भी काफ़ी प्लांट्स थे, लेकिन सबसे हेल्दी मुझे यही लगा बुशी भी। तो ये जैसे मैंने उनसे रेट पूछा तो उन्होंने इसका प्राइस बताया फिफ्टी रुपीज़। तो फिर क्या था, मैंने तो देखा नहीं, फिर पलट के सीधा ही इसे उठा लिया फटाफट। और हेल्दी है प्लांट वैसे, इसे मैं हैंगिंग बास्केट में लगाऊंगा। तो succulent वैसे मैंने लेना नहीं था, लेकिन ये हार्डी है और मुझे चाहिए भी था तो फिर मैंने ले ही लिया। और ये बच भी जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। आ, ये वाली वैरायटी जो है काफ़ी हार्डी है। तो ये कुछ मैंने चार पांच प्लांट ख़रीदे हैं। और एक्चुअल में मैं जो प्लांट लेने गया था वो मुझे मिला ही नहीं, मैं सिर्फ लेने गया था कोलियस। तो ऐसे हमारे साथ होता ही है। तो कोलियस तीन नर्सरी में गया, तीनों में से किसी के पास भी कोलियस नहीं था। वो कह रहे, कोई कह रहा है अप्रैल में आएगा, कोई कह रहा है अगले हफ्ते आएगा। तो कुछ लेना तो था ही। आ, इतने महंगे महंगे पौधे थे, indoor plants, aglaonema, ZZ plant, लेकिन मन करता है, लेकिन इस बार कसम खा ली है कि अब नहीं लेने हैं, क्योंकि सारे प्लांट्स मेरे ख़राब हो चुके हैं। तो कुछ सस्ते पौधे और जो हार्डी मुझे लग रहे हैं वही मैं ले रहा हूँ अब। बहुत सोच सम, समझ के मैं जो हूँ अब Shopping करूँगा प्लांट्स की, क्योंकि फिर मरते हैं महंगे पौधे, बहुत दुख होता है। तो ये मेरी छोटी सी Shopping है। अब मेरी Shopping स्टार्ट हो गई है, धीरे धीरे करता रहूँगा। कोलियस मुझे लेने हैं, कलरफुल प्लांट्स लेने हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।